बदलती हुई लाइफस्टाइल में हेड़ पेन यानि सरदर्ध होना एक आमसी समस्या हो गई है आज इस वीडियो हम आपको बताएंगे कि आप अपने सरदर्ध कैसे पहचानी कि किस कारण से हो रहा है या ये किस तरह का सरदर्ध है तो चले हम आपको बिना टाइम बेस्ट क पर आपको बदलते हुए लाइफस्टाइल या आपके वर्क प्रिसर के वज़ास से ये प्रॉब्लम होती है ये प्रॉब्लम लगभग एक से दो घंटे तक रहती है और ये प्रॉब्लम धीरे-धीरे बढ़ती है इसके बाद जो दूसरा आता है वो है माईग्रेन माईग् प्रॉब्लम होता है और इसमें कभी-कभी आपको मोमिटिंग और चक्कर जैसे आने जैसी समस्या आपको फेस करनी पड़ती है जब भी आपको प्रॉब्लम हो आप अपने डॉक्टर से एडवाईज जरूर ले तीसरा जो है प्रॉब्लम हो है क्लस्टर है इसमें क्या होता आपका नाग पूरी तरीके से बंद हो जाता है और आपका सर काफी भारी हो जाता है इसको जैसे आपका चेहरा भी काफी भारी लगता है आपको और ये प्रॉब्लम आपको तब होती है जब मौसम में चेंजेज होते हैं ठंडी से गर्मी या गर्मी से बरसात का सीजन आता है इसके बाद जो आता है hypertension headache, इसमें क्या होता है, आपके head के पीछे वाला area काफी pain करता है, ये basically तब होता है जब आप किसी particular चीज को लेकर काफी जादा stress में रहते हैं, तो ये देखा गया है कि आपको ये problem face करनी पड़ती है, इसके बाद जो आती है TMJ headache, इस headache में problem ये होती है, आपके forehead के दोनों side के area में काफी pain होता है, और ये basically आपको तब होता है जब आप digital gadgets या तीबी, laptop इन सब चीजों का इस्तेमाल करते हैं, या फिर जब आप time पे routine पे सोते जखते या उड़ते नहीं हैं, या आप आपके lifestyle में कुस changes होते हैं, तब आपको ये problem ज्यादा face करनी पड़ती है, so basically ये चार तरीके की problem होती है आपको hit pain में, so आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमें like करके बताईएगा, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर से अर करिए, इस चैनल को subscribe करना बिलकुल भी मत भूलिए, इसी तरीके की मज़धार information के लिए, thank you for watching, तप अवारत